पंडित माखनलाल चतुरवेदी की ख्याती एक लेखक, कवी और वरिष्ट सहत्यकार के रूप में है लेकिन वो एक स्वतंत्रता सेनानी भी थी इसके अलावा उनकी पहचान एक जागरुक और कर्तव्य निष्ट पत्रकार की भी थी इस वजह से ही उनके नाम पर पत्रकारिता को समर्पित एशिया की पहली युनिवर्स्टी माखनलाल चतुरवेदी नाशनल युनिवर्स्टी उफ जर्नलिजम और कॉम्म्यिकेशन का नाम रखा गया है माखनलाल पंडित जी के नाम से भी विख्यात है माखनलाल चतरवेदी को ब्रिटिश राज के दोरान स्वतंत्रता के लिए चलने वाले विभिन आंदोलनों में दिये योगदान के कारण भी याद किया जाता है इसके अलावा उनकी रचनाएं पुष्प की अभिलाशा और हीम तरिंगिनी आज भी उतनी ही प्रसिद है जितनी उस समय थी जब इसकी रचना हुई थी वो भारत के स्वतंत्रता के लिए कई बार जेल भी गए थी लेकिन स्वतंत्रता के बाद उन्होंनों सरकार में कोई पद लेने से मना कर दिया नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल दीपावली में जहां आज मैं आपको श्रीपंडेत माखनलाल चतुरवेदी जी का जीवन परिछे देने जा रही हूँ सब्सक्राइब करें दीपावली चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए वो स्वतंत्रता से पहले और बात में भी लगातार कई समे तक समाजिक अन्याय के विरोध लिखते रहे और महात्मा गांधी के दिखाई सत्य अहिंसा और मार्ग पर चलते रहे उनकी कविताओं में भी देश के प्रती समर्पन और प्रेम को देखा जा सकता है माखनलाल चतुरवेदी, जनम और प्रारंबिक जीवन माखनलाल चतुरवेदी का जनम, 4 एपरल 1889 को ब्रिटिश इंडिया में हुआ था ततकालिक समय में उनका जनम स्थान मध्य भारत के बाबई में है, जो की होशंगा बाद में आता है माखन लाल चतुरवेदी के जनम के समय भारत पर अंग्रेजों का शासन था एवं तब स्वाधीनता के लिए संघश चल रहा था और माखन लाल जी को ये समझ आते ही कि देश की प्रगती के लिए स्वतंत्रता बहुत आवशक है देश हित में कारे करना शुरू कर दिया माखन लाल जब 16 वर्ष के हुए तब ही स्कूल में अध्यापक बन गए थे उन्होंने 1906 से 1910 तक एक विद्याले में अध्यापन का कारे किया लेकिन जल्द ही माखन लाल ने अपने जीवन और लेखन कौशल का उप्योग देश की स्वतंत्रता के लिए करने का निन्ने ले लिया उन्होंने असयोग आंदोलन और भारत छोडो आंदोलन जैसी कई गती विदियो में भाग लिया इसी क्रम में वो कई बार जेल भी गए और जेल में कई अत्याचार भी सहन किये लेकिन अंग्रेच उन्हें कभी अपने मार्ग से विचलित नहीं कर सके माखन लाल चतुरवेदी का करियर 1910 में अध्यापन का कारे छोड़ने के बाद माखन लाल राष्ट्रे पत्रिकाओं में संपादक का काम करने लगे उन्होंने प्रभा और करम वीर नाम की राष्ट्रे पत्रिकाओं में संपादन का काम किया माखन लाल ने अपनी लेखन शैली से देश के एक बहुत बड़े वर्ग में देश प्रेम भाव को जागरित किया उनके भाशन भी उनके लेखुं की तरह ही ओजस्वी और देश प्रेम से ओत प्रोत होते थी उन्होंने 1943 में अखिल भारतिय साहित्य सम्मेलन की अध्यक्षता की उनकी कई रचनाई तब देश के युवाओं में जोश भरने और उन्हें जागरित करने के लिए बहुत सहायक सिध हुई माकनलाल की लेखन शैली नव छायावाद का एक नया आयाम स्थापित करने वाली थी जिनमें भी चतुरवेदी की कुछ रचनाई हिम तरिंगिनी कैसा चांद बना देती है अमर राश्र और पुष्प की अभी लाशा तो हिंदी सहेत्य में सद्यों तक अमर रहने वाली रचनाई हैं और कई युगों तक ये आम जन को प्रेरित करती रहेंगी माकनलाल चतुरवेदी अवर्ड और उनको मिले संबान माकनलाल 1955 में सहेत्य अकैडमी का अवर्ड जीतने वाले पहले व्यक्ति हैं हिंदी सहेत्य में अभूत पूर्व योगदान देने के कारण ही पंडे जी को 1949 में सागर युनिवस्टी से डी लिट की उपाधी भी प्रदान की गई 1983 में माकनलाल चतुरवेदी को सहेत्य और शिक्षा के छेत्र में अपूर्व योगदान के कारण पद्म भूशन से भी सम्मानित किया गया माकनलाल चतुरवेदी का हिंदी सहेत्य को योगदान माकनलाल की कुछ प्रमुक काल जी रचनाएं हैं हिम तरिंगिनी समर्पन हिम कीरतनी योगचरण सहित्य देवता दीप से दीप चले कैसे चान बना देती है और पुश्प की अभिलाशा जिनमें से वेडू लो गुझे धराहिम करतीनी हिम तरिंगिनी योगचरण सहित्य देवता तो सूप्रसिद लेख है इसके अलावा कुछ कविताएं जैसे अमर राष्ट्र अंजली के फूल गिरे जाते हैं आचनेयन के बंगले में इस तरह धकन लगाया रात ने उस प्रभात तू बात न माने किर्णों की शाला बंध हो गई छुप छुप कच कुटीरी यमुना तीरे गाली में गरीमा घोल खोल भाई छोड़ो नहीं मुझे मधूर मधूर कुछ गादो मालिक संध्या के बस दो बोल सुहाने लगते हैं इनके मृत्यो राष्ट्र ने साहित्य जगत का ये अनमोल हीरा 30 जन्वरी 1968 को खो दिया पंडेची उस समय 79 उम्र के थे और देश को तब भी उनके लेखन से बहुत उमीदे थी इनकी दरोहर माखनलाल चतुरवेदी के साहित्य की विधी में दिये योगदान के सम्मान में बहुत सी युनिवरस्टी ने विविद अवोर्ट्स के नाम उनके नाम पर रखे मध्यप्रदेश सांस्कृतिक कौनसिल द्वारा नियंतरित मध्यप्रदेश साहित्य अकैडमी देश की किसी भी भाषा में योग्य कवियों को माखनलाल चतुरवेदी पुरुसकार देती है पंडित जी के देहान के 19 वर्ष बाद यानी 1987 से ये सम्मान देना शुरू हुआ था भुपाल मध्य प्रदेश में स्थित माखनलाल चतुरवेदी राश्ट्रिप पत्रकारिता विश्विद्याले पूरे एशिया में अपने प्रकार का पहला विश्विद्याले है इसके स्थापना पंडित जी के राश्ट्रे स्वधीनता संग्राम में पत्रकारिता और लिखन द्वारा दिये योगदान को सम्मान देते हुए 1991 में हुई भारक में पोस्ट और टेलीग्राफ डिपार्ट्मेंट ने भी पंडित माखनलाल चतुरवेदी को सम्मान देते हुए पोस्टे स्टाम की शुरुवात की ये स्टाम पंडित जी के 28 जनम दिन 4 एप्रिल 1977 को जारी हुआ आपको ये वीडियो कैसा लगा कॉमेंट सेक्षन में लिखका जरूर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें साथ ये दीपवली चानल को सबस्क्राइब करें